आज हम बना रहे हैं chicken fajita burger. बहुत ही टेस्टी chicken fajita burger बनकर तैयार हुए हैं। इसकी इसकी रेसिपी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसके लिए लिया है हमने बोनलेस चिकन, बारीक स्ट्रिप में काटा है। मसाले में लिया है लाल मिर्च का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, काले मिर्च का पाउडर, जीरे का पाउडर, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, नमक स्वाद के अनुसार। ये लिया है हमने लहसुन का पेस्ट, ये प्याज का पेस्ट लिया है, इसको हमने कद्दूकस करके लिया है। टमाटो सॉस, विनेगर लेंगे, ऑयल लेंगे। अब कुछ सब्जियां लिए हैं, प्याज, हरी, रेड और येलो शिमला मिर्च। मसालों को इसमें डालेंगे हम, अपने चिकन को मैरिनेशन करेंगे। तो सबसे पहले डाला है हमने लहसुन, प्याज और सभी मसाले इसके अंदर डाल दिए हैं। Tomato sauce one tablespoon full भर के लिया है हमने। ऑयल भी लिया है वन टेबल स्पून, विनेगर भी वन टेबल स्पून फुल भर कर लिया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड रख देंगे। चिकन को हमारे 10 से 15 मिनट हो गए हैं मैरिनेशन में। हमने डाला है इसमें वन टेबल स्पून ऑयल और जो चिकन को मैरिनेशन करके रखा था उसको इसके अंदर डाल देंगे। अच्छी तरह से फैला देंगे इसको, ताकि जो हमारी चिकन स्ट्रिप बनी हुई है वो अलग-अलग रहें। इनको हम कलर चेंज होने तक अच्छी तरह पकाएंगे। ये इनका सभी का कलर चेंज हो गया है, सारी स्ट्रिप भी अलग-अलग हो चुकी हैं। इसको हम ढककर पकाएंगे। इसके सॉफ्ट होने तक इसमें लगेंगे कम से कम छः से सात मिनट। चिकन ने अच्छी तरह पानी भी छोड़ दिया है। ये बहुत पतला कटा हुआ है इसलिए जल्दी से ही गल जाएगा। ये देखें, ये एकदम सॉफ्ट हो चुका है। और इसके पानी को ड्राई कर लेंगे, एकदम ड्राई नहीं करेंगे, बस हल्का हल्का सा रहने देंगे इसके अंदर। इसमें डालेंगे हम अपनी सब्जियां, सब्जियों को मिक्स करेंगे इसके साथ। और सब्जियों को हमने बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एकदम क्रंच बरकरार रखना है। दो से तीन मिनट के लिए ही पकाना है बस हमने इनको, इनके साथ चिकन के साथ इस तरह अलट पलट करते हुए। और इसको इस तरह फैला देंगे सब्जियां, चिकन को, सभी चीज़ों को अच्छी तरह। ये हमारा chicken fajita बनकर तैयार है। इसके अंदर डालेंगे हम मोज़रेला चीज़। मोज़रेला चीज़ को अच्छी तरह फैला देंगे सब तरफ चिकन पर और इसको ढक देंगे। इसमें डालेंगे हम चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स अच्छी तरह छिड़क देंगे सब तरफ इसके ऊपर, ताकि इसमें पिज़्ज़ा वाली लुक आए और टेस्ट भी आ जाए। इसमें डालेंगे हम मिक्स हर्ब और इसको चीज़ को मेल्ट होने तक हम इसको ढककर पकाएंगे मीडियम लो हीट पे।
जब तक हमारा चीज़ मेल्ट ना हो जाए तब तक पका लेंगे। चीज़ अच्छी तरह मेल्ट हो चुकी है, तैयार हो गया है हमारा chicken fajita. अब हमने लिए हैं बन, तो हमने बन को बीच में से कट करके लिया है। इस पे लगाएंगे हम हल्का सा बटर और इनको सेक लेंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा टेस्ट आ जाए बन के अंदर। इसकी जगह ब्रेड भी ले सकते हैं, हमने बन का इस्तेमाल किया है। दोनों तरफ से सेक लेंगे। इस तरह हमारे बन भी गर्म होकर तैयार हो गए हैं। हमने लिया है दो table spoon mayonnaise, one table spoon इसमें डालेंगे चिली सॉस और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। बहुत अच्छी सॉस बनकर तैयार हो गई है। और जो बन का नीचे वाली साइड है उस पर लगाएंगे हम ये अपना मेयोनीज़ वाला सॉस। और ये chicken fajita बिल्कुल तैयार है। इसको हम एक स्पैचुला या किसी की भी मदद से हम इसको कट करेंगे और अपने बन के ऊपर रखेंगे इस, इस तरह से। ये देखें कितना बेहतरीन सा हमारा chicken fajita बन burger बनकर तैयार हुआ है। chicken fajita burger बहुत ही टेस्टी एकदम यमी बनकर तैयार हुआ है, दिखने में भी इतना बेहतरीन। बन को हम बीच में से कट करेंगे। देखें इसकी अच्छी सी टिफ़िन chicken fajita burger एकदम बनकर तैयार हो गया हमारा। एक बार ज़रूर ट्राई करें करें chicken fajita burger. इसको सैंडविच में भी बना सकते हैं ब्रेड के साथ, हमने बन में बनाया है। तैयार है हमारा chicken fajita burger. वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।